नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव को सबसे प्रमुख ग्रह माना गया है और शनिदेव सभी ग्रहों में न्यायाधीश के स्थान पर भी हैं। अब उनको एक क्रूर ग्रह भी कहा जाता है, लेकिन शनिदेव जो हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ अशुभ ही प्रभाव देते हैं, बल्कि वो अगर प्रसन्न हो जाएं तो बहुत निचले तबके पर जो व्यक्ति है उसको भी राजाओं सी ठाठ दे देते हैं। इसलिए उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए अच्छे कर्म करने की आवश्यकता होती है और आलस्य करने वालों से शनिदेव हमेशा नाराज रहते हैं। वैसे तो अन्य ग्रहों की तुलना में धीमी चाल चलने वाले ग्रह हैं और शनिदेव एक राशि से दूसरी राशि में जब जाते हैं तो कम से कम ढाई साल का समय लगता है, यानी पूरे तीस साल के बाद एक चक्र वो पूरे करते हैं बारह राशियों का। अभी मकर राशि में है जो उनका खुद का घर है और 24 जनवरी 2020 से ही यहाँ पर हैं और 29 अप्रैल 2022 को वो कुंभ राशि में जाएंगे जो कि उनका दूसरा घर है। तो शनिदेव के इस परिवर्तन से आप तमाम राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम आपके साथ यही साझा करेंगे। अंत तक बने रहिए। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन शनिदेव की कुदृष्टि से बचने के लिए छल कपट, अनैतिक कार्य और अपमान वगैरह से बचिएगा। और साथ ही साथ अभी वर्तमान में यानी कि 2021, 2022 का जो 29 अप्रैल है, यहाँ तक मिथुन तुला पर ढैया चलेगी, धनु मकर कुंभ पर साढ़े साती चल रही है। तो चलिए जानते हैं विस्तार से क्या होगा।
तो मेष वालों।
29 अप्रैल 2022 यहाँ से जो शनिदेव है ना, वो आपके अभी वर्तमान में दसम में है, आपके ग्यारहवें भाव में जाएंगे और वहाँ पर जाने के बाद आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ लेकर आएगा। क्योंकि देखिए यहाँ से आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव आएगा। राजयोग तो चल ही रहा है, थोड़ी बहुत चुनौतियाँ रहेंगी और थोड़ा सा पैरों में दर्द या नींद ना आने की समस्या हो सकती है और माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। लेकिन पॉजिटिव ये है कि नौकरी व्यापार में उन्नति होगा, कार्य क्षेत्र बढ़िया चलेगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सुख बढ़ेगा, अपना मकान, भूमि, भवन, प्रॉपर्टी का सुख देंगे। थोड़ा सा अपने पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिएगा क्योंकि उनको कष्ट है। जो वृषभ वाले हैं उनके लिए अभी वर्तमान में वो आपके नवम भाव, जिसको भाग्य भाव कहते हैं, उसमें चल रहे हैं और 29 अप्रैल 2022 को जैसे ही आपके दसम भाव में आएंगे तब यहाँ पर से आपके लिए विशेष शुभ फलदायी हो जाएंगे और यहाँ पर शश नामक महापुरुष राजयोग बनाकर चलेंगे। तो ऐसे में आपके जीवन में वो सब कुछ आपको मिलेगा जो जिसकी चाहत है आपको। और आपके ऊपर ना तो साढ़े साती चल रही है और ना ही ढैया चल रही है, ना अभी चल रही है, ना बाद में चलेगी।
और शनिदेव की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति में खूब मजबूती आएगी, दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की कीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए, थोड़ा सा सिर्फ आपके भाई बहनों के स्वास्थ्य में कष्ट है, लेकिन आपके जीवन में कोई खास टेंशन नहीं है। बस आपको ईमानदारी के साथ आगे बढ़ना है। जो मिथुन वाले हैं उनके लिए देखिए यहाँ पर आपके ऊपर ढैया चल रही है शनिदेव की। 29 अप्रैल 2022 से आपकी ढैया समाप्त हो जाएगी और अभी आपके अष्टम भाव में है और 29 अप्रैल 22 के बाद वो आपके भाग्य भाव नवम भाव में आएंगे। तब आपके जीवन में इसका पॉजिटिव रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि बस थोड़ा सा मेहनत करना है और आपको मेहनत और आपका प्रयास आपको सफलता दिलाएगा, जिससे कि आप जो तनाव है आपका वो भी समाप्त होगा। हालांकि यहाँ पर थोड़ा सा सिर्फ ये ध्यान रखना है कि आप अभी जो आपका स्वास्थ्य गड़बड़ चल रहा है, रिश्तों की समस्या है और आपके माता-पिता के स्वास्थ्य में थोड़ा कष्ट है, धन की मुश्किलें हैं, तो इसके लिए थोड़ा सा धैर्य रखना है और मेहनत खूब करें, क्योंकि जितना अभी मेहनत करेंगे इसका बेनिफिट आगे चलकर मिलेगा। कर्क राशि वालों, आपके ऊपर जो अभी शनिदेव आपके सप्तम भाव विवाह भाव में है और 29 अप्रैल 2022 को वो आपके अष्टम भाव में जाएंगे और यहाँ से आपकी ढैया शुरू हो जाएगी। हालांकि अभी वर्तमान में विवाह भाव में बैठकर आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में कष्ट दे रहे हैं और जब वो अष्टम भाव में जाएंगे, आपकी ढैया चलेगी, तो विदेश से लाभ होगा। अभी वर्तमान में भी विदेश लाभ का योग दिखता है और आगे चलकर पार्टनरशिप में कोई काम करेंगे तो उसमें परेशानी है और इसलिए आपको पार्टनरशिप से थोड़ा सावधान रहना है। और अगर विदेश से नौकरी है, व्यापार है, कोई काम करते हैं तो फिर आपका ये वक्त अभी 2025 तक बहुत अच्छा चलेगा। तो समय का फ़ायदा आपको उठाना होगा, अच्छे फल मिलेंगे, लेकिन दाम्पत्य जीवन को संभालना है। जो सिंह वाले हैं आपके लिए अभी शत्रु भाव में है, छठे भाव में, और 29 अप्रैल 2022 को वो जा रहे हैं आपके सप्तम भाव में, विवाह स्थान पे। अब विवाह स्थान में जाएंगे तो थोड़ा सा वैवाहिक जीवन में टेंशन, पार्टनरशिप में टेंशन ये तो देंगे। और आपको यहाँ पर से देखिए एक बात अच्छी है कि ना तो आपके ऊपर ढैया है ना साढ़े साती है, इसलिए आप ज़्यादा टेंशन ना लें। लेकिन इस समय ये होगा कि थोड़ा सा रिश्तों को लेकर, खासकर जीवन साथी के साथ तकरार ना हो जाए, थोड़ी आर्थिक स्थिति कमज़ोर ना हो जाए, पार्टनरशिप में काम करते हैं तो कहीं धोखा ना हो जाए, इन सभी चीज़ों की ओर थोड़ा ध्यान देना होगा आगे चलकर। हालांकि जो विद्यार्थी उनको भाग्य का साथ मिलेगा, पढ़ाई लिखाई पर फोकस बनाए रखें। जो कन्या वाले हैं, अभी वर्तमान में शनिदेव आपके पंचम भाव में है, आपके ऊपर ना साढ़े साती है ना ढैया है, आप खुश रहिए, आगे भी नहीं है। अब देखिए शनिदेव आपके पंचम भाव में है और पूरे साल यहीं पे हैं, लेकिन इसके बाद शत्रु के भाव छठे भाव में जाएंगे 29 अप्रैल 2022 को। और यहाँ पर से जो शनिदेव जब राशि परिवर्तन करेंगे तब क्या होगा ना, थोड़े बहुत टेंशन रहेंगे, जैसे कि शत्रु पक्ष एक्टिव हो सकता है, थोड़ा सा रिश्तों में परेशानी है, थोड़ा सा जो विद्यार्थी हैं आपका मन भटकता हुआ नजर आएगा, तो अपनी बुद्धिमानी से, अपनी मेहनत से चीज़ों को बेहतर आपको करना होगा, तभी आपको पूरा इसका बेनिफिट मिलेगा। हालांकि आपके लिए धन के मामलों में ठीक है वक्त। तुला राशि वालों, आपके ऊपर चल रही है ढैया। 29 अप्रैल 2022 को आपकी ढैया समाप्त हो जाएगी और यहाँ से अभी वर्तमान में चूँकि जो शनिदेव हैं आपके चतुर्थ भाव में हैं और उसके बाद 2022 में वो आपके पंचम भाव में आएंगे। अब ज़मीन, प्रॉपर्टी वगैरह का सुख तो अभी भी दे रहे हैं और सस नामक महापुरुष राजयोग बनाकर चल रहे हैं, तो शनिदेव वाले क्षेत्र में अगर आप काम करते हैं, पेट्रोलियम, माइनिंग, कोयला जैसी चीज़ों में जो या भूमि से संबंधित चीज़ों में, तो आपको खूब लाभ होगा। लेकिन थोड़ा सा माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। हालांकि मानसिक रूप से या पर्सनल लाइफ में थोड़ी सी आपको सामंजस्य बिठाने की आवश्यकता है वर्तमान समय में, और थोड़ा ध्यान रखेंगे। जो वृश्चिक वाले हैं, अभी आपके ऊपर ना साढ़े साती चल रही है ना ढैया चल रही है, लेकिन 29 अप्रैल 2022 से आपके ऊपर ढैया शुरू हो जाएगी। वर्तमान में अभी आपके तृतीय भाव में है और 29 अप्रैल 2022 को शनिदेव आपके चतुर्थ भाव में जाएंगे। अब उनके चतुर्थ भाव में आने से थोड़ा सा माँ के ऊपर ध्यान रखें, लेकिन जैसे ही आपकी ढैया शुरू होगी तब रिश्तों की फिर से खींचतान शुरू हो जाएगी, माता पिता के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी रहेगी, तो आपको इन चीज़ों को ध्यान रखना होगा। और संभव हो तो आप कुल मिलाकर ये वर्ष तो आपके लिए अच्छा है, लेकिन जैसे ही आपकी ढैया शुरू होगी तब थोड़ा सा टेंशन बढ़ेगा, तो अभी से ही उसकी तैयारी करें और पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ें, खूब मेहनत करें ताकि आपको पीछे ना मुड़ना पड़े। जो धनु वाले हैं, आप बड़े लकी हैं क्योंकि आपके जो साढ़े साती हैं वो अंतिम चरण में चल रहा है और 29 अप्रैल 2000 जो 22 है यहाँ पर शनिदेव आपके तृतीय भाव में जाएंगे, अभी द्वितीय भाव में है और आपकी साढ़े साती समाप्त हो जाएगी। तो जैसे ही समाप्त होगी तो लगेगा जैसे शरीर पर से बहुत बड़ा बोझ उतर गया। फिर आप संतान प्राप्ति के योग तो वर्तमान में भी बन रहे हैं और पारिवारिक जीवन का सुख भी आगे भी जारी रहेगा, तो ये आपके लिए राहत की बात है। भाई बहनों का साथ मिलेगा और इसके साथ ही इस समय अचानक से धन लाभ के योग बनेंगे और किसी भी कार्य को आप हाथ में लेंगे तो बस सोच विचार करके आगे बढ़ जाइए, क्योंकि छोटी मोटी व्यवधान है, लेकिन अपनी वाणी को थोड़ा बेहतर करें, थोड़ा सा मानसिक तनाव इसको ठीक करें और आगे बढ़ जाएं, क्योंकि अब वक्त बदल रहा है। जो मकर वाले हैं, अभी आपके शनिदेव लग्न में बैठे हैं और आपके ऊपर साढ़े साती का द्वितीय चरण चल रहा है। 29 अप्रैल 2022 को जैसे वो आपके धन भाव में आएंगे, द्वितीय भाव में आएंगे, आपका साढ़े साती का अंतिम फेज शुरू हो जाएगा।
तब आपके जीवन में धीरे धीरे जो तनाव हैं वो कम होंगे, समाप्त नहीं हो रहे हैं, कम होंगे। 2025 तक वो आपकी साढ़े साती है, तो ऐसे में ससुराल से सहयोग तो मिलेगा ही, साथ ही इस समय दाम्पत्य जीवन में उतार चढ़ाव है, तो रिश्तों को संभालें, माता पिता के स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखें और नौकरी व्यापार के सिलसिले में यात्राएं हैं, लेकिन यात्रा से आपको लाभ होगा। और अगर शनिदेव वाले क्षेत्रों में आप काम करते हैं तो सफलता ज़्यादा मिलेगी। थोड़ा सा सिर्फ दाम्पत्य जीवन को आपको संभाल कर चलना होगा। ओम संग शनिचराय नमः का जप आप कर सकते हैं। जो कुंभ वाले हैं आपके तो अभी वर्तमान में चल रहा है साढ़े साती का शुरुआती चरण, और 29 अप्रैल 2022 को जैसे ही वो आपके अभी जो शनिदेव है ना आपके द्वादश भाव में है और आपके लग्न में आएंगे तो छाती पर साढ़े साती चलेगी, लेकिन जब छाती पर साढ़े साती चलेगी तो दाम्पत्य जीवन में समस्याएं लेकर आएगी। जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी कराएगा, थोड़ा खर्चा बढ़ाएगा, थोड़ी सी नींद ना आने की समस्या, पैरों में दर्द जैसी चीज़ें होंगे, शत्रु विरोधी बहुत टेंशन देंगे। लेकिन अच्छी चीज़ ये होगी कि भाग्य का साथ भी मिलेगा। अगर इस समय शनिदेव के क्षेत्रों में काम करते हैं तो बढ़िया है, धन आएगा, लेकिन तनाव बना रहेगा। विदेशी स्रोत से धन आएंगे, तो ये कुछ चीज़ें बहुत अच्छी है जो विद्यार्थी उनके लिए बढ़िया है वक्त। तो 2025 तक कुछ मामलों में थोड़ा लॉस है, लेकिन कुछ मामलों में बहुत सुकून है। मीन राशि, अभी आपके जो शनिदेव हैं एकादश भाव में चल रहे हैं और 29 अप्रैल 2022 को आपके द्वादश भाव में आएंगे और आपके ऊपर साढ़े साती शुरू हो जाएगी। अब अभी वर्तमान में तो आपके लिए बढ़िया वक्त है, इसका फायदा आपको उठाना चाहिए। थोड़े बहुत भ्रम के शिकार हैं, इनसे बाहर निकलिए, विदेशी स्रोत से धन आएगा, आप इनकम बढ़ेंगे और जैसे ही आपके साढ़े साती शुरू होगा तब भी वो जारी है, क्योंकि धन तो आ रहा है। इस मामले में आप बड़े भाग्यवान हैं। बस मानसिक रूप से थोड़ा सा आप मजबूती, खुद को मजबूत करें और आपका मेहनत का फल आपको मिलेगा। तो इस समय आप जब साढ़े साती आपकी शुरू होगी, थोड़ा सा टेंशन बढ़ेगा, थोड़ा सा दाम्पत्य जीवन में परेशानी रहेगी, जिसके कारण आपको थोड़ी टेंशन बढ़ जाएगी, तो रिश्तों को।